नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के अपने एजुकेशन और सबसे तेज न्यूज वाले चैनल में। फ्रेंड, चैनल पर फर्स्ट बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर जरूर प्रेस करिएगा, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि जो भी अपडेट्स होती है आंगनबाड़ी, होमगार्ड्स और दोस्तों देश विदेश से जुड़ी तमाम खबरों की अपडेट सबसे पहले आपको प्रोवाइड करवाई जाती है। तो दोस्तों आज की ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण बनने वाली है। दोस्तों आज है रविवार यानी कि इकतीस मई 2020 और आज जो मोदी जी का जो संबोधित था मन की बात में लॉकडाउन 5.0 का ऐलान हो चुका है और आंगनबाड़ी केंद्र बंद रहेगा और साथ ही क्या खुला रहेगा क्या बंद रहेगा इसकी पूरी अपडेट्स आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली हैं। तो वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण बनने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखिएगा। और अगर आपको वीडियो की अपडेट इसी तरह की अपडेट आपको रोजाना पाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर जरूर प्रेस करें। तो चलिए फ्रेंड जान लेते हैं पूरी अपडेट्स। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि लॉकडाउन 5.0 के लिए जारी हुई नई गाइडलाइन, जाने क्या है सरकार का नया आदेश। दोस्तों अपडेट्स यहाँ पर आप देख सकते हो तीस मई 2020 की अपडेट्स हैं कि लॉकडाउन 4.0 इकतीस मई को ख़त्म हो रहा है। सरकार ने लॉकडाउन 5.0 की गाइडलाइन जारी कर दी है। अब लॉकडाउन सिर्फ कंटेनमेंट जोन में रहेगा। इस जोन के लिए सरकार ने लॉकडाउन 30 जून तक बढ़ा दिया है और कंटेनमेंट जोन के बाहर सरकार ने चरणबद्ध तरीके से छूट भी दी है। दोस्तों इस बारे में पूरी अपडेट्स मैं आपको दूंगा, किन किन क्षेत्र में मिलेगी छूट और कौन कौन से क्षेत्र रहेंगे बंद हाल फिलहाल। आइए जानते हैं क्या है गृह मंत्रालय की ओर से नई गाइडलाइंस। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो 8 जून से जिन गतिविधियों को अनुमति दी जाएंगी उनमें लोगों के लिए धार्मिक स्थल, होटल, रेस्तरां एवं अन्य सेवाएं शामिल होगी। 8 जून से शॉपिंग मॉल खोलने की अनुमति होगी। यानी दोस्तों जो लॉकडाउन 5.0 1 जून 2020 से शुरू हुआ है, लेकिन जो शॉपिंग मॉल है वो 8 जून से खुलने की अनुमति मिल सकती है। और राज्य व केंद्र शासित प्रदेशों के साथ विचार विमर्श कर स्कूल, कॉलेज, शैक्षणिक प्रशिक्षण, कोचिंग संस्थान भी खोले जाएंगे। शैक्षणिक संस्थानों को जुलाई से खोलने को लेकर राज्य, केंद्र शासित प्रदेश, अभिभावकों व अन्य संबंधित पक्षों से विचार विमर्श भी करेंगे। रात में कर्फ्यू के समय की समीक्षा होगी। पूरे देश में रब रात 9 बजे से सुबह 5 बजे तक लोगों को घूमने फिरने पर प्रतिबंध होगा। तो फ्रेंड्स पिछले जो लॉकडाउन 4.0 में रात का जो नाइट कर्फ्यू था वो दोस्तों शाम 7 बजे से सुबह 7 बजे के बीच में था। इस इसको अब घटाकर दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि पूरे देश में अब रात 9 बजे यानी कि शाम 9 बजे से सुबह 5 बजे तक ये नाइट कर्फ्यू रहेगा। और स्थिति का आंकलन करने के बाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई यात्रा, metro train, cinema hall, gym, राजनीतिक सभाएं इत्यादि पर निर्णय भी लिया जाएगा। कंटेनमेंट जोन में लॉकडाउन 30 जून तक जारी रहेगा। इन क्षेत्रों का निर्धारण जिला प्रशासन करेगा।
और कंटेनमेंट जोन के बाहर बफर क्षेत्रों जहां संक्रमण के मामले आने की ज़्यादा संभावना है की पहचान राज्य और केंद्र शासित प्रदेश करेंगे। बफर जोन में जो ज़रूरत के आधार पर जिला प्रशासन पाबंदियां लगा दी जाएंगी। तो दोस्तों ये तो छूट दी गई है, इसकी अपडेट्स मैंने नई गाइडलाइन जारी की है, इसकी जो नियम कानून है उसकी अपडेट आपको इस वीडियो में दे दी है। अब बात करते हैं दोस्तों कि जो नई गाइडलाइन जारी हुई है, जो लॉकडाउन 5.0 है, इनमें कहाँ कहाँ कितनी मिलेगी छूट, कहाँ कहाँ आप जा सकते हो, कल से धीरे धीरे खुलेगा देश, कहाँ कितनी छूट आप भी जाने। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण के बीच देश को फिर से पटरी पर लाने के लिए केंद्र सरकार ने अड़सठ दिनों के लॉकडाउन के बाद चरणबद्ध तरीके से बंदिशें हटाने की घोषणा की है। अब 30 जून तक चलने वाली लॉकडाउन 5.0 के दौरान पाबंदियां सिर्फ कंटेनमेंट जोन में नजर आएगी और अन्य जगहों पर सभी गतिविधियां चरणबद्ध तरीके से शुरू करने का काम स्वीकार करेगी और एक जून से पूरे देश में कहीं भी लोग आने जाने के लिए स्वतंत्र हो जाएंगे। इसके लिए किसी पात्र या मंजूरी को कोई लोगों को ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों पहली बात यह है कि अब लोग आसानी से अपने एक स्थान से दूसरे स्थान पर आ जा सकेंगे और दोस्तों इसके लिए कोई मंजूरी या कोई भी जो प्रति जो मंजूरी या किसी पास की ज़रूरत नहीं होगी। और इसको अनलॉक ए के पहले चरण यानी दोस्तों जो 5.0 लॉकडाउन है इसको अनलॉक वन बोला जाएगा। और अनलॉक एक के पहले चरण में केंद्रीय गृह मंत्रालय के दिशा निर्देशों के अनुसार 8 जून से सभी धार्मिक स्थल, होटल, रेस्टोरेंट और शॉपिंग मॉल भी खुल सकेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों कर्फ्यू का रात 9 बजे से सुबह 5 बजे तक। दोस्तों ये अपडेट्स हैं कि जो रात का कर्फ्यू था सुबह सात से शाम सात बजे तक, वो उसको घटाकर सब रात 9 बजे से सुबह 5 बजे तक कर दिया गया है। आठ जून से क्या क्या खुल जाएंगे वो उसके बारे में आपको अपडेट्स देता हूं। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसके अलावा आठ जून से धार्मिक स्थलों, होटल, रेस्तरा और शॉपिंग मॉल खोलने की अनुमति होगी। और दिशा निर्देश से कहा गया है कि स्कूलों, कॉलेजों, शिक्षण संस्थानों, प्रशिक्षण और कोचिंग संस्थानों को राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के साथ सलाह के बाद अगले चरण में खोला जाएगा और इन संस्थानों को खोलने पर जुलाई में फैसला होगा। और नया दिशा निर्देश ऐसे दिन आएगा जब देश में संक्रमण और मृतकों के रिकॉर्ड मामले आए हैं। और स्कूल कॉलेज खोले न खोले राज्य सरकारों को लेना होगा फैसला। दोस्तों अब देख सकते हो केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों पर दे दिया है फैसला कि जो उनके स्कूल कॉलेज व शैक्षणिक संस्थान है अब राज्य सरकार के हाथ में है, इनको खोलना है या नहीं खोलना है। अब ये राज्य सरकार को फैसला लेना है कि वे स्कूल कॉलेज और शैक्षणिक संस्थानें खोलना चाहती है या नहीं। लॉकडाउन फाइव में मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, चर्च और धार्मिक स्थल भी खोल दिए जाएंगे। और तीसरे फेज में क्या खोलने पर फैसला लेगी सरकार। नई गाइडलाइंस के मुताबिक कोरोना संकट की देश में स्थिति का अध्ययन करने के बाद इंटरनेशनल फ्लाइट्स Metro rail, cinema hall, gym, swimming pool आदि खोलने पर फैसला लेगी। और तीसरे चरण में यह भी फैसला होगा कि पब्लिक गैदरिंग वाले फ़ंक्शन यानी कि पार्टी, रैली, खेल आदि को भी खोला जाएगा या नहीं। तो दोस्तों ये थी पूरी अपडेट्स। और इसके अलावा एक और अपडेट्स मिली यहाँ पर आप देखो, यूपी में लॉकडाउन 5.0 की गाइडलाइन जारी, सीएम योगी बोले केंद्र सरकार के नियमों का होगा पालन। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको पूरी अपडेट्स दे दी हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। और एक ज़रूरी बात दोस्तों कि आंगनबाड़ी केंद्र हैं, जो आंगनबाड़ी बहनें इस वीडियो को देख रही हैं उनके लिए अपडेट्स है जो आंगनबाड़ी केंद्र है वो 30 जून तक बंद रखे जाएंगे। तो दोस्तों ये थी अपडेट्स। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। और इसी तरह की अपडेट्स रोजाना पाने के लिए प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर जरूर प्रेस करें। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thanks for you watching my video.